अस्सलाम वालेकुम my dear students, I hope आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करेंगे अपना नया चैप्टर जो कि है एंटी डिप्रेसेंट। इससे पहले हमने डिस्कस किया था एंटी डिप्रेसेंट की क्लासिफिकेशन के बारे में। अब हम इसकी जो चार से पांच ड्रग्स आपकी बुक के अंदर मेंशन है उन ड्रग्स के बारे में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। सो, सबसे पहली ड्रग जो कि आपके पेज नंबर थर्टी टू के ऊपर है pharmacology की बुक में या नोट्स में, जो मेरे पास नोट्स हैं उनका पेज नंबर थर्टी टू है। चैप्टर का नाम है आपके पास एंटी डिप्रेसेंट, ठीक है जी। चैप्टर का नाम है आपके पास एंटी डिप्रेसेंट और जो इसके अंदर फर्स्ट ड्रग आपने पढ़नी है वो है आपके पास fluoxetine. बहुत इंपॉर्टेंट ड्रग है, अक्सर वाइवा में इसके बारे में आपसे पूछा भी जाता है कि what is fluoxetine, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। सो, आपको पता है जनाब, सबसे पहली बात तो डिप्रेशन क्या होता है। डिप्रेशन एक ऐसी कंडीशन है जिसमें हमारी बॉडी के अंदर ऐसे न्यूरोट्रांसमीटर्स रिलीज़ होते हैं जो कि हमारे ब्रेन को डिप्रेस कर देते हैं या उसको दबा देते हैं। तो इलाज का तरीका क्या है कि हम ऐसे न्यूरोट्रांसमीटर जो कि ब्रेन को एक्टिवेट कर देते हैं उन न्यूरोट्रांसमीटर की मिकदार को बॉडी के अंदर बढ़ा दें। जैसा कि अगर हम बॉडी के अंदर जो सिंपैथेटिक न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं, फॉर एग्जांपल हमारे पास एपिनेफ्रीन है, नॉर एपिनेफ्रीन है, सीरोटोनिन है, डोपामीन है, ये सारे के सारे हमारे ऐसे न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं जो कि जब बॉडी में रिलीज़ होते हैं तो ये हमारी बॉडी में एक्टिवेशन काज करते हैं, हमारे ब्रेन को एक्टिवेट करते हैं, हमें फाइट या फ्लाइट मोड में लेकर आते हैं। सो एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स जब हम यूज़ करते हैं तो ये एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स जो हैं वो इन्हीं चार पांच न्यूरोट्रांसमीटर्स में से किसी एक, किसी दो या कुछ न्यूरो ड्रग्स ऐसी होती हैं जो तीन से चार न्यूरोट्रांसमीटर्स की मिकदार को बॉडी के अंदर बढ़ा देती हैं और जब ये न्यूरोट्रांसमीटर बॉडी के अंदर ज़्यादा मिकदार में रिलीज़ होते हैं तो आपका ब्रेन जो है वो एक्टिवेट होता है और आप डिप्रेशन की कंडीशन से बाहर आते हैं। तो इसमें से जो ड्रग fluoxetine है उसका बेसिक चीज़ क्या है, तो fluoxetine के बारे में आप याद रखिएगा कि ये एक ऐसी ड्रग है जो कि सिलेक्टिव है सीरोटोनिन के लिए। यानी कि मैंने आपको चार से पांच न्यूरोट्रांसमीटर्स के नाम बताए हैं, उनमें से जो fluoxetine है उसका बेसिक काम ये है कि ये आपकी बॉडी में सिर्फ और सिर्फ सीरोटोनिन के लेवल को इंक्रीज़ करती है। सो, अगर आपको एक थोड़ा सा पिछला कंसेप्ट याद हो तो मैंने वहाँ पे आपसे डिस्कस किया था कि हमारे पास एक तो प्री साइनेप्टिक एरिया होता है, ठीक है जी, एक हमारे पास प्री साइनेप्टिक एरिया है, फिर हमारे पास एक होता है पोस्ट साइनेप्टिक एरिया जिसको आप पोस्ट साइनेप्टिक कहते हैं और इनके दरमियान में जो स्पेस होती है उसको हम कहते हैं साइनैप्स। यानी आप ये समझ सकते हैं कि ये एक न्यूरॉन का एंड है और ये अगले न्यूरॉन का स्टार्ट है। मैंने आपसे कहा था कि यहाँ पे न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं fluoxetine, डोपामीन, एपिनेफ्रीन, नॉर एपिनेफ्रीन और ये न्यूरोट्रांसमीटर्स यहाँ से रिलीज़ होके कहाँ आते हैं? साइनैप्स में आते हैं। साइनैप्स में जब ये न्यूरोट्रांसमीटर्स आते हैं तो जो प्री साइनेप्टिक एरिया होता है इसके अंदर ये सलाहियत होती है कि ये वापस इन न्यूरोट्रांसमीटर को अपने अंदर इनटेक कर सकता है, जिसकी वजह से यहाँ पे न्यूरोट्रांसमीटर क्या हो जाते हैं? कम हो जाते हैं। जब न्यूरोट्रांसमीटर यहाँ कम होंगे तो अगले न्यूरॉन में कम जाएंगे, सेम वो अगले न्यूरॉन में कम जाएंगे। तो एज अ रिजल्ट क्या होगा कि हमारी बॉडी में इन न्यूरोट्रांसमीटर्स की मिकदार क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। सो हम क्या चाहते हैं? हम चाहते हैं कि ये न्यूरोट्रांसमीटर बॉडी बॉडी में बढ़ें, ये बढ़ेंगे तो हम डिप्रेशन से बाहर आएंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है? हमें एक मेडिसिन यूज़ करनी पड़ती है जिसको आप फ्लॉक्सिटिन कहते हैं। इसका नाम ये है या इसकी क्लास का नाम ये है कि ये जनाब सिलेक्टिव ड्रग है, ठीक है। यहाँ पे लफ्ज़ है सिलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर, यानी इसका काम क्या है? ये दवाई स्पेसिफिकली किस जब किसको वापस जाने से रोकती है? जब सीरोटोनिन यहाँ आता है तो सीरोटोनिन को वापस प्री साइनेप्टिक एरिया में जाने से रोकती है। एज अ रिजल्ट सीरोटोनिन के लेवल को यहाँ पे क्या कर देती है? बढ़ा देती है। सो सिलेक्टिव का वर्ड हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं कि ये बाकियों के लिए काम नहीं करती, सिर्फ और सिर्फ सीरोटोनिन के लेवल को बढ़ाती है और उसको वापस जाने से मना करती है। सो, अब इसकी वही बेसिक चीज़ों पर आ जाते हैं कि जनाब इसकी फार्माकोकाइनेटिक्स क्या होती है, इसकी फार्माकोडायनेमिक्स क्या होती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि what is the pharmacokinetics. Pharmacokinetics मैंने आपको बताया था कि अगर आपको फार्माकोकाइनेटिक्स नहीं याद हो रही तो आप ऑलमोस्ट हर ड्रग की फार्माकोकाइनेटिक्स सेम लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल फ्लॉक्सिटिन को मोस्टली हम कैसे लेते हैं? फ्लॉक्सिटिन की अगर आप फार्माकोकाइनेटिक्स देखें तो इसको ओरली यूज़ किया जाता है। This drug is taken orally, ठीक है जी, इसको आप ओरली इस्तेमाल करते हैं। It is well absorbed in the body, well absorbed in the body, ठीक है। उसके बाद हम लिखते हैं कि ये मेटाबोलाइज कैसे होती है। It is metabolized by liver. और एक्सक्रीट कैसे होती है बॉडी से, एलिमिनेट कैसे होती है? It is eliminated through urine. Urine के ज़रिए से ये आपकी बॉडी से रिलीज़ हो जाती है, ठीक है। तो ये तो हो गई इसकी सिंपल सी फार्माकोकाइनेटिक्स। अब हम आ जाते हैं इसकी फार्माकोडायनामिक्स के ऊपर। सो फार्माकोडायनामिक्स में जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है या जो आपकी फार्माकोलॉजी में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है जनाब आपको मैकेनिज्म ऑफ एक्शन अच्छे से आना चाहिए। जब भी कोई आपका पेपर चेक करता है तो उसका सबसे मेन फोकस होता है कि बच्चे को मैकेनिज्म ऑफ एक्शन आता है या नहीं। अगर आप मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ठीक लिख देते हैं और बाकी में आपने ब्लंडर्स भी मारे हुए हैं तो भी आपको ठीक ठाक नंबर मिल जाते हैं। तो इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन लिखना कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, आपने इसकी क्लास को देखा हुआ है, इसी क्लास से आप इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ड्राइव करेंगे। आप सिंपली लिख सकते हैं कि ये ड्रग क्या करती है, ये सीरोटोनिन को प्री साइनेप्टिक एरिया से साइनैप्स में जब सीरोटोनिन आता है तो सीरोटोनिन को वापस प्री साइनेप्टिक एरिया में जाने से रोकती है। एज अ रिजल्ट साइनैप्स में सीरोटोनिन के लेवल को ज़्यादा कर देती है और जिसकी वजह से सीरोटोनिन का लेवल बॉडी में बढ़ जाता है और जो हमारी सिचुएशन है डिप्रेशन की उसको हम ट्रीट कर लेते हैं। सो, इसको हम लिख सकते हैं S S R I. S S R I mean selective serotonin reuptake inhibitor. S S R I या इसको आप fluoxetine का नाम भी दे सकते हैं। इस क्लास में और भी ड्रग्स आती हैं पर आपकी बुक के अंदर यही ड्रग मेंशन है, ठीक है। सो SSRI या fluoxetine क्या करती है, ब्लॉक कर देती है रीअपटेक ऑफ सीरोटोनिन इन, कहाँ पे ब्लॉक करती है, इन प्री साइनेप्टिक एरिया, ठीक है। एज अ रिजल्ट उसकी वजह से क्या होता है, as a result there is increase concentration, increase concentration of serotonin कहाँ पे ज़्यादा हो गई है, इन साइनैप्स, ठीक है। साइनैप्स में आपके पास या साइनेप्टिक क्लेफ्ट में आपके पास सीरोटोनिन ज़्यादा हो गई है इन साइनैप्स, या आप यहाँ पे लिख सकते हैं पोस्ट साइनेप्टिक एरिया, कुछ भी आप लिख सकते हैं, यहाँ तक भी लिख दें तो भी ठीक है, ठीक है। सो जब इसकी इंक्रीज हो जाएगी तो आपका कौन सा सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा, आपका सिंपैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद इसकी आपने लिखने होते हैं जनाब इसके यूजेस क्या हैं। ये आपने जब भी कोई ड्रग मेंशन करनी है पेपर में तो सबसे पहले आपकी तरतीब ही होनी चाहिए। आप पहले उसकी काइनेटिक्स बताते हैं, फिर आप उसकी फार्माकोडायनामिक्स बताते हैं, फिर आप उसके यूजेस बताते हैं। आप सबको पता है इसको हम क्यों यूज़ करते हैं, it is use to treat depression, ठीक है जी, it is used to treat depression.
ठीक है, या चलें बस सिंपल, ठीक है। It is used to treat anxiety, परेशानी है, डिप्रेशन है, टेंशन है, उसके लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लास्ट में हम इसके लिखते हैं जनाब इसके एडवर्स इफ़ेक्ट क्या होते हैं। A D R mean adverse effect. अच्छा, याद रखिएगा, आप चीज़ों को अगर रिलेट करके याद करेंगे ना तो वो आपको कभी भी नहीं भूलेंगे। जैसे आपको याद होगा कि जब हमने सिंपैथेटिक सिस्टम पढ़ा था तो वहाँ पे हमने कहा था कि जब सिंपैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट होता है ना तो उसका सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि आपको ज़ाहिर है अगर आपका दिमाग एक्टिवेट हुआ हुआ है, आप फ्लाइट या फाइट मोड में हैं, तो उससे आपको नींद तो नहीं आएगी ना। जब आप लड़ने की कंडीशन में हैं या जब आप खौफ की कंडीशन में हैं तो उससे नींद नहीं आती। तो जब जब सेरोटोनिन का लेवल बढ़ेगा तो आप एक्टिव हालत में हो जाएंगे, सिंपैथेटिक सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा, आप फेयर की हालत में होंगे या आप फाइट या फ्लाइट मोड में होंगे, तो उसका एक नुकसान आपको ये होता है कि उससे स्लीप डिस्टर्बेंस हो जाती है। ठीक है, स्लीप डिस्टर्बेंस। तो ये दवाई क्योंकि सिंपैथेटिक सिस्टम को एक्टिवेट करेगी, लिहाजा स्लीप थोड़ी सी आपकी मुतासिर होगी। और साथ साथ सिंपैथेटिक सिस्टम का एक्टिवेशन का हमने एक बड़ा इंपॉर्टेंट साइड इफ़ेक्ट पढ़ा था कि सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग होती है। ठीक है, सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग होती है और थोड़ा बहुत आपको हेडेक हो सकता है। ज़ाहिर है आप जाग रहे हैं, आप टेंशन ले रहे हैं, आपको खौफ हो रहा है, तो उससे आपको हेडेक होता है और स्वेटिंग हो सकती है, पसीना जो है वो ज़्यादा आता है लड़ते हुए, खौफ के टाइम या जब आप फाइट कर रहे होते हैं तो उस कंडीशन में ये तमाम चीज़ें आपको देखने में आती हैं। तो ये बड़ी आसान सी ड्रग थी फ्लुओक्सेटीन। I hope आपको समझ आ गई होगी। अगर आपको समझ आई है तो please like my channel. Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।